नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है और दोस्तों आज के इस विडियो में मैं आपको बताने वालों की MIUI 11 का न्यूव फीचर्स के बारे में जो कि है वाइस और वाइफाई कॉलिंग जहां दोस्तों वाइफाई कॉलिंग पूप का एफ़ान रेडमी K20, K20 Pro हलाके रेडमी Note 7 Pro उस डिवाइस में आपको मिलना स्टार्ट हो चुका है तो दोस्तों आज के इस विडियो में मैं आपको बताने वालों की किस प्रकार से वाइफाई कॉलिंग जो फीचर्स है किस प्रकार से आपके डिवाइस में इनेबल करना है और किस प जाएँ प्रट्रजियो तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगे कि यह जो फीचर से वाई-फाई कॉद अना स्टार्ट हो जुका है जैसे कि आपको का एफन है डिजन्स के ट्रेटमी डिजन्स प्रो डियॉस्कों वाई-फाई-ब्रो डियॉस से नेक्स आपड़ीट के बाद जरूरी फीचर से अपके फोन के अंदर देखने को मल जाता है तो अगर आपके फोर जी या फिर फोर जी जूबी अपसीम यूज़ करते उस पर क्लिक कर देना अग्लिक करने के बाद उस नीचे के तरफ से देशाथ को मैं कॉल यूजिंग वाइ सब्सक्राइब करने के लिए अपके पास किसी भी प्रकर जो आई उसे डेटा या पर कटिंग नहीं होता है और दोस आपने जो कॉल लगा या पर आसनी से मतलब कि सिंप कर से कॉल लगा है यह फिर रभाएपार से कॉल से दिशाथ War से तो इस सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर वाइपाय कॉल इस प्रकर नहीं लगाएंगे तो एक पर आसनी से विदाउट एनी डाटा मतलब विदाउट एनी आईसी चार्जे सपासने से फ्री में कॉल कर सकते हैं वाइफाई के जरीए और दोसे जो सर्विस आपर कुछी सिलेक्टिव एरियास में मतलब कुछी सिलेक्टिव सिटीज में स्टार्ट हो चुक है जिवा एंड एर्टेल की अगर आपके फोन्स के अंदर वाइफाई कॉलिंग के जो फीचर्स अभी तक देखने को मिला या फिर नहीं मिला है तो दोस्तों वीडियो पसंदा तो लाइक करो शेयर कर अपने दोस्तों के साथ फिर मिलेंगे और भी इंट्रेस्टिव वीडियो के साथ अब तक के लिए थैंक यू बबाई टेक केर